हाय फ्रेंड्स, तो पिछले साल भर में हमने देखा Mid Cap Stocks ने बहुत तेज रैली दिखाई थी और रिसेंटली सारे स्टॉक्स में मिड कैप में आपने गिरावट देखी है आमतौर पे। तो क्या मिड कैप की रैली खत्म हो गई है? क्या इन स्टॉक्स में आगे आने वाले समय में कोई चांस नहीं बचा है? तो दोस्तों ये आंसर है इसका कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सच्चाई ये है कि Mid Cap Stocks में अभी बहुत कुछ बाकी है और कई Mid Cap Stocks ऐसे हैं जो आपको मल्टी बैगर रिटर्न दे सकते हैं आने वाले काफी वर्षों तक। लेकिन उसके लिए जरूरी है कि आप लगातार रिसर्च करते रहें और अच्छे स्टॉक्स को एनालाइज करके सही प्राइस पे लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप लेते हैं तो आपको मल्टी बैगर रिटर्न आसानी से मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। हाय दोस्तों, मैं आपका दोस्त सागर शर्मा स्वागत स्वागत करता हूं आपका Sagarnomics पे। आज हम मिड कैप के ही दो ऐसे स्टॉक्स के बारे में बात करेंगे जो कि एक टर्न अराउंड स्टोरी के तौर पे नजर आ सकते हैं। तो वो कौन से दोनों स्टॉक्स हैं और क्या उनमें आपको मल्टीबैगर रिटर्न मिल सकते हैं, ये जानने के लिए दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए, कुछ नया सीखिए और फ्यूचर में एक अच्छा खासा मल्टीबैगर रिटर्न कमाने के लिए एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बनिए। स्टार्ट करते हैं Sagarnomics. सो दोस्तों, मल्टीबैगर रिटर्न तो आप कमाने के लिए तैयार हो, लेकिन क्या आप एक लाइक बटन दबाने के लिए भी तैयार हो या नहीं? अगर ऐसा नहीं है तो दोस्तों आपके लिए इतनी रिसर्च करता हूं, आपके लिए इतना डेटा स्टडी करता हूं, फिर बेस्ट कंटेंट लाके देने की कोशिश करता हूं, इस सब के बदले में आपको सिर्फ नीचे एक लाइक बटन है उसको दबाना है और आप शेयर करेंगे तो और भी अच्छी बात है, पर लाइक तो करना ही करना है। क्यों? क्योंकि आप बाद में भूल जाते हैं, तो अभी लाइक कर दीजिए इसको। और साथ में अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो आपको तुरंत मिल जाए। चलिए दोस्तों जानते हैं, देखते हैं वो दोनों कौन से स्टॉक हैं जिनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। पहला स्टॉक आपके स्क्रीन पर है, नाम है सूर्या रोशनी लिमिटेड। ये वही है जो सूर्या का जो एड आता था ना टीवी पर पहले, बहुत पहले भी आता था, ये वही है जो कंपनी जो बल्ब्स एंड ट्यूबलाइट्स बनाती है सूर्या के, ये वो वाली कंपनी है। दोस्तों 6000 करोड़ की मार्केट कैप है और सबसे बड़ी बात यह है कि इस कंपनी में अगर आप देखोगे तो अभी 560 के आसपास की प्राइस चल रही है। मिड कैप की कंपनी है और कंपनी की सेल्स से ढाई गुना प्रॉफिट है। That makes a difference कि सेल्स है 10% से ग्रोथ हुई है उसकी, लेकिन प्रॉफिट ग्रोथ कितनी है 25%। That is a one big plus point. Second thing, company dividend दे रही है, 1% यील्ड है डिविडेंड की। इसका मतलब कि आपको पांच सौ छियासठ रुपए के ऊपर करीब करीब पांच साढ़े पांच रुपए का इसने आपको डिविडेंड दिया है। साथ में अगर रिटर्न ऑन ये डिविडेंड यील्ड की बात करें तो 11%, मतलब अपने प्रॉफिट में से 11 रुपए निकाल के इन्होंने आपको दिए हैं, मतलब 100 रुपए में से 11 रुपए आपको दिए हैं। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो ये बहुत इंप्रेसिव है। एक Mid Cap Stock अगर आपको 19% की रिटर्न ऑन इक्विटी दे रही है, which is very good.
अगर आप देखो पेग रेशियो के हिसाब से साफ तौर पे अंडर वैल्यूड है क्योंकि ये लेस देन वन है। प्रमोटर के पास 63% का होल्डिंग है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पूरी तरह सेफ कंपनी है इस हिसाब से, क्योंकि पित्रोस की स्कोर जो है वो भी आठ का है, वो भी अपने आप में अच्छा है। अब बात करें दोस्तों, ये तो पता ही है आपको लाइटिंग सेगमेंट की सारी चीजें बनाती है ये, ट्यूबलाइट, बल्ब वगैरह, और एक बहुत अच्छा खासा ब्रांड लेकर के चल रही है। बहुत इन्होंने मार्केट शेयर अपना कैप्चर करने में बहुत मेहनत की है। It is also the leading exporter of E R W pipes with sixty percent market share. तो ओवरऑल एक कंपनी अच्छे खासे पाथ पे है। अब जो टर्न टर्न अराउंड स्टोरी मैं बता रहा था आपको, वो ये देख सकते हैं आप कि प्राइस जो है ना वो यहां से टर्न अराउंड हुई है करीब करीब मार्च के बाद से, और उसके बाद लगातार हाई हाईज बनते हुए जा रहे हैं इसके अंदर, जो इसका एक तरह से अप ट्रेंड को शो कर रहे हैं। आगे बात करते हैं दोस्तों इसके अंदर आ, इस कंपनी की जो सेल्स देखो आप, तो देखिए सेल्स की ग्रोथ 11%, प्रॉफिट की 17%। ये लास्ट 10 साल की बात है और 10 साल छोटा टाइम नहीं होता किसी भी कंपनी को एनालाइज करने के लिए। बाद में बात करते हैं, तीन साल में 14% सेल्स बढ़ी है पिछले तीन साल, मतलब कोविड के बाद वाले 21, 22, 23, और लेकिन प्रॉफिट इसी दौरान तीन गुना बढ़ा है, मतलब करीब करीब ये 14 का 42% होता है ना, तीन गुना, ये उससे भी ज्यादा प्रॉफिट की ग्रोथ हुई है। दैट सिंपली मींस कंपनी बहुत प्रोफेशनली ड्रिवन है और अपनी कॉस्ट को मैनेज करके प्रॉफिट की मैक्सिमाइज करने में लगी हुई है। अब जरा नजर डालते हैं शेयर होल्डर्स पे, तो शेयर होल्डर्स ओनर्स के पास तो सिक्सटी थ्री परसेंट है ही, जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स है वो डेढ़ परसेंट से शुरू हुए थे और किधर आ गए हैं भैया, फाइव परसेंट पे। मतलब चुपचाप चुपचाप ये ले रहे हैं और आपको पता पड़ने नहीं दे रहे हैं। जब ये प्राइस 700-800 रुपए पहुंच जाएगी तब कोई मार्केट में न्यूज आएगी और वो न्यूज कहेगी कि सूर्य रोशनी ने जबरदस्त ऑर्डर मिला है, उसकी वजह से इसमें ग्रोथ होने वाली है। मतलब ये न्यूज ना बहुत बाद में आएगी, लेकिन एफ I Is ने अपनी होल्डिंग बढ़ानी पहले से शुरू कर दी है। वो पैसा अपने पास में शेयर बढ़ाते रहेंगे, बढ़ाते रहेंगे, और जब अच्छा खासा उनके पास शेयर्स हो जाएंगे और उनको लगेगा कि अब इसको बेचना चाहिए, तब वो मार्केट में कुछ ऐसी न्यूज वगैरह या कोई इंफॉर्मेशन या कोई रिसर्च रिपोर्ट मार्केट में फ्लोट करेंगे और आपके हमारे जैसे कॉमन इन्वेस्टर उसके चक्कर में फंस जाते हैं। सो दोस्तों थोड़ा स्मार्टली सोचिए और डेटा पर अपना भरोसा रखिए। तो देखिए यहां आप देख रहे हैं एफ I Is की हरकतें हमने देख ली है। डी I Is ने एक परसेंट था और लगभग लगभग जीरो पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास अभी भी बना रखा है। पब्लिक के पास में तो सिर्फ थर्टी वन परसेंट ही है, बाकी सब तो इनके पास में है। चलिए दोस्तों आगे चल के देखते हैं इसके टेक्निकल्स क्या करें। टेक्निकल्स में आप ये देखोगे तो जो मैं बता रहा था वही चीज यहां पर भी देखने को मिल रही है। क्या चीज देखने को मिल रही है दोस्तों कि ये रिसेंटली आपने देखा होगा ये बड़ी बड़ी ग्रीन कैंडल्स ना ये शो करती है वीकली चार्ट पर कि भाई साहब कुछ तो कंपनी में ऐसा हो रहा है जिसकी वजह से इसमें एक उछाल आया। हालांकि तुरंत ही लोगों ने मुनाफा बुक भी कर लिया, लेकिन उसके बाद की कहानी देखिए, उसके बाद ये पाँच सौ रुपए से बढ़ते बढ़ते करीब करीब ये छह सौ से ऊपर जा चुकी है और इसने अपना एक सपोर्ट जो ये रेजिस्टेंस लेवल था ना, इसको ब्रेक किया है इसने। अगला सपोर्ट इसका करीब करीब आठ सौ रुपए के आसपास में मिलेगा और इसमें ये तेजी देखी जाने की संभावना है। आरएसआई पॉजिटिव है, वॉल्यूम अच्छा खासा है, क्योंकि आप देखो पहले वॉल्यूम कम था, अब ट्रेडिंग वॉल्यूम ज्यादा है। तो दोस्तों इसमें आपको एक अप ट्रेंड साफ तौर पे देखने को मिल सकता है, क्योंकि मूविंग एवरेजेस का क्रॉसओवर भी हाई वॉल्यूम के साथ हुआ है। That simply means company is in the positive territory. Next बात करते हैं दूसरा स्टॉक कौन सा है। तो दूसरा स्टॉक पे बात करें उससे पहले दोस्तों ये तो बता दो मेरे को कि भाई साहब मैं आपका कुछ लगता हूं नहीं लगता हूं। अगर लगता हूं तो चैनल सब्सक्राइब कर रखा है कि नहीं, और अगर नहीं किया है तो अभी करिए, और अभी वीडियो को लाइक किया है कि नहीं, <laughs> चलिए वो भी ठीक है, कर दिया है, बहुत बढ़िया, थैंक यू। चलिए आगे बढ़ते हैं, सेकंड स्टॉक के बारे में बात करते हैं। ये मैं बार बार इसलिए याद दिलाता हूं क्योंकि आप भूल जाते हो अक्सर। Sundaram finance, Sundaram finance second अपना स्टॉक है, ढाई सौ रुपए के आसपास की स्टॉक प्राइस चल रही है। और पता है क्या, एक कहावत होती है कि price is something which a fool knows and value is something which an intelligent investor knows. ये मैंने मॉडिफाई कर दी है, कुछ और थी एक्चुअली। चलिए पचपन सौ करोड़ रुपए की मार्केट कैप है, तो मिड कैप में आती है ये कंपनी एक तरह से, और करीब मान करके चलिए ये रिटर्न ऑन इक्विटी सेवन परसेंट का दिया है। करती क्या है कंपनी? ये कंपनी करती है कि ये जो सुंदरम फाइनेंस है ना, ये उसकी Sundaram finance holding is the holding arm subsidiary है ये, ठीक है। It has it has a subsidiary, sorry it has a subsidiary which is an outsourcing company offering various support services of large and mid-size firms in and outside India. तो बेसिकली ये जो है डिविडेंड उसमें है, जो आपकी फाइनेंशियल सर्विसेज है उसके अंदर है। लेकिन खास बात इस कंपनी की क्या है, इसकी कंपनी की खास बात यह है दोस्तों कि इसका पित्रोस्की स्कोर सेवन है और आप ये देखिए सेल्स की ग्रोथ से डबल इसकी प्रॉफिट की ग्रोथ है। साथ में पंद्रह का प्राइस टू अर्निंग रेशियो है जो इंडस्ट्री से काफी कम है। ये सारी खास बातें हैं। ग्राहम नंबर के हिसाब से दो सौ छप्पन का इसका प्राइस होना चाहिए, लेकिन इसकी प्राइस इस वक्त कितनी है, दो सौ पचास रुपए, यानी ये साफ तौर पे अंडर वैल्यूड है कंपनी। अगर आप देखेंगे इसके प्राइस की पैटर्न को तो लगातार हाई हाईज और हाई लोज बनाती हुई एक सही टेरिटरी पर पिछले साल भर से चल रही है, यानी करीब करीब अस्सी रुपए से शुरू हुई थी लगभग उस प्राइस पे, और आज आप देखो तो दो सौ साठ के आसपास की प्राइस के आसपास चल रही है, वो भी विद इन अ ईयर। तो मल्टीप्लाई करो जरा, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, सो थ्री एक्स से ज्यादा रिटर्न तो ये अभी तक दे चुकी है। और लोगों को तो नाम भी मालूम नहीं होगा कि ये कंपनी भी एग्जिस्ट करती है, बट मैं आपको वो हीरे ढूंढ के लाके देने की कोशिश करूंगा जो आमतौर पे नहीं पता होते इन्वेस्टर्स को। वो सिर्फ टीसीएस इन्फोसिस में फंसे रहते हैं, वो रिलायंस और आ, एल एन टी से बाहर नहीं निकलते, वहां क्या मिलेगा आपको? दस परसेंट ग्रोथ, आठ परसेंट ग्रोथ, पंद्रह परसेंट ग्रोथ बस। लेकिन असली ग्रोथ Mid Cap Stocks में है जहां नजर नहीं पड़ी है लोगों की। चलिए आगे देखें तो इसमें देखिए दोस्तों, अगर एफ I Is की देखें तो थोड़ा सा होल्डिंग बढ़ाई है, डी I Is जो है वो करीब पांच छह परसेंट लेकर के बैठे हुए हैं। टेक्निकल्स देखें, टेक्निकल्स में वही है कि ये लगातार जो है हाई हाईज बना रही है, एक अप ट्रेंड में है, लेकिन ये अप ट्रेंड ना ऐसे बीच बीच में आता रहता है। देखो जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है यहाँ बढ़ा, यहाँ बढ़ा, फिर खत्म हो गया, फिर यहाँ बढ़ा, फिर इस दिन लोगों ने खूब दबा के इसमें परचेजिंग सेलिंग करी, फिर बंद, फिर उसके बाद में बढ़ा, यानी कंसिस्टेंसी नहीं है। लोग मौका देख करके रिएक्ट कर रहे हैं और आपको भी मौका देख के ही रिएक्ट करना चाहिए। लेकिन आपने एक चीज देखी कि ये मौका कब मिल रहा है, ये मिल रहा है लगभग एक से दो महीने के बीच में। ये नवंबर से और ट्वेंटी फोर से और ट्वेंटी फोर की स्टार्टिंग है, तो टू मंथ्स में हुआ था, फिर ये रिपीटिशन एक महीने में हुआ, फिर एक महीने में, फिर लगभग हर महीने में एक मौका ऐसा आता है जब ट्रेडर्स जो है वो इसमें पैसा डालते हैं। तो अगर आप सही मौके पर सही चीजों को लेकर के बैठते हैं तो ट्रेडर्स की ऐसी एक्टिविटी से आपको बेनिफिट, जो जिसको स्विंग ट्रेडिंग कहते हैं ना, उसका मौका मिल सकता है। तो यहां पर दोस्तों देखिए, ये इस समय पे करीब करीब मान के चलिए ये हाई हाईज एक वॉल्यूम जो है इसका बढ़, बढ़ता जा रहा है और साथ में एक ये अप ट्रेंड में चलता जा रहा है। तो slow and steady up trend है और करीब करीब आपको 350 के लेवल्स भी आपको मिड टर्म में देखने को मिल सकते हैं। नीचे की साइड में जाएं तो 150 के आसपास में आपको इसमें मेजर सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। अप ट्रेंड में है, नजर जरूर रखिएगा दोस्तों, अच्छा स्टॉक है। हाँ, लेकिन कोई मैं आपको एक छोटा सा डिस्क्लेमर ये दे दूं कि ये जो एनालिसिस है ये प्योरली एजुकेशन बेसिस पर है और हमारा कोई ऐसा इंटेंशन नहीं है कि आप बाइंग सेलिंग के रिकमेंडेशन बिल्कुल मत समझिएगा इसको कि आप तुरंत खरीद लें, ऐसा बिल्कुल नहीं। अपना एनालिसिस कीजिए, अपनी मनी मैनेजमेंट को देखिए and then you take an decision. ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को पूरा देखने के लिए, वीडियो को लाइक करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नहीं किया लाइक तो अभी करो ना भाई, सबको लाइक करना है, कोई नहीं छूटना चाहिए। सब लाइक करिए, सब शेयर करिए अपने दोस्तों से, व्हाट्सएप ग्रुप्स पे, कम्युनिटीज में, टेलीग्राम कम्युनिटीज में, सब जगह पे भेजिए। सारे दोस्तों को आपको ये वीडियो भेजना है। चलिए दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करने के लिए, चैनल सब्सक्राइब करने के लिए, बेल आइकन ऑन करने के लिए, इतना प्यार, इतना रिस्पॉन्स और इतना सपोर्ट देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलता हूं, तब तक के लिए हैप्पी इन्वेस्टिंग एंड जय हिंद।